सो दोस्तों, जैसे कि आप सबने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख लिया होगा, आज के इस वीडियो में आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसा लोन एप्लीकेशन लेकर के आया हूं जहां पर दोस्तों आपको जो इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है। इंस्टेंट अप्रूवल मिलने के साथ साथ दोस्तों लोन अमाउंट साथ ही साथ दोस्तों आपके बैंक अकाउंट के अंदर तुरंत दोस्तों क्रेडिट भी कर दिया जाता है। मुझे दोस्तों पूरे यहाँ पर जो है अट्ठाईस हज़ार रुपये का दोस्तों लोन ऑफर यहाँ पर बताया जा रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों मुझे लिख करके आ रहा है कॉन्ग्रेचुलेसन योर अप्रूव्ड। यहाँ पर दोस्तों जो लोन अमाउंट मेरा जो अप्रूव हुआ है वो पूरे दोस्तों अट्ठाईस हज़ार रुपये का लोन अप्रूव्ड हुआ है। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको लोन लेना बेहद ही ईजी है दोस्तों। यहाँ पर जो है आपको केवल दोस्तों मिनिमम डॉक्यूमेंट पे एंड यहाँ पर दोस्तों आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड का यूज़ करके दोस्तों आप लोग यहाँ से लोन ले सकते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन की बात करें दोस्तों तो एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों, आपको मैं यहाँ पर सारा चीज डिटेल में बता रहा हूँ दोस्तों एप्लीकेशन का क्या नाम है, कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे लोन अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस जानेंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों इतना समझ लो, अगर आप लोग दोस्तों लोन के लिए परेशान हो रहे हैं, कहीं से लोन नहीं मिल रहा है, तो इस वीडियो को आज जो है आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है। स्टेप बाय स्टेप देखने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ से लोन मिलने वाला है, कैसे मिलेगा चलिए मैं आपको पूरा प्रोसेस लाइव दिखाता हूँ। फटाफट से वीडियो को शुरू कर दोस्तों, वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना।
एप्लीकेशन का सबसे बड़ी खासियत ये है कि एप्लीकेशन जो है एनबीएफसी रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड है, आरबीआई रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल पूरी तरीके से दोस्तों संतुष्ट होकर यहाँ पर जो लोन अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी तरीके का दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला।
सबसे पहले जो है मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको एक लिंक दिया हुआ है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप उस लिंक पे क्लिक करोगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में, दोनों जगह पे दोस्तों मैंने कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दोस्तों ये जो है लिंक डाल दिया है। जैसे दोस्तों उस लिंक पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप दोस्तों इस वेबसाइट पे पहुंच जाओगे जिसका दोस्तों नाम है इंस्टेंट फंड। अब यहाँ पर काफी लोग बोलेंगे सर हम वेबसाइट से क्यों लोन अप्लाई करें, तो यहाँ पर भाई सबसे पहले आपको बता दूं कि एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर के ऊपर में दोस्तों अवेलेबल, तो दोस्तों एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर के ऊपर में दोस्तों अवेलेबल है, ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर काफी लोग बोलेंगे सर प्ले स्टोर में अवेलेबल है तो हम वेबसाइट से क्यों करें, तो दोस्तों आपको जो है वेबसाइट से करना है। इसके पीछे दोस्तों बहुत बड़ा एक ट्रिक है, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा क्या ट्रिक है। तो जैसे जैसे दोस्तों आप इस एप्लीकेशन में फर्स्ट टाइम आओगे तो आने के बाद आपके पास दोस्तों इस तरीके का वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा। जैसे लिंक पे आप टाइप करते हैं, टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड ऐप, एंड यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड ऐप में क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको जो है डाउनलोड अगेन में आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको ओपन में क्लिक और यहाँ से दोस्तों आपको इसको जो है इंस्टॉल कर लेना है सिंपल सा। एंड यहाँ पर दोस्तों देखें तो इंस्टेंट फंड एप्लीकेशन जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अब इसको हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, ओपन में क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों ओपन में क्लिक करते हैं तो हमारे सामने दोस्तों इंस्टेंट फंड एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर मैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि आपको लोन अप्लाई करने से पहले सारे स्टेप्स को अच्छी तरीके से समझना है। एंड यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल बेहद ही आसान तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर जो है लोन मिल जाता है। नॉर्मल दोस्तों यहाँ पर जो है आपको कुछ नहीं करना है ज़्यादा, बस आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है कैसे लोन अप्लाई करना है, कैसे रिपेमेंट करना है, सारी चीज हम बताएंगे इस वीडियो में। एंड यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, हम I agree में क्लिक करेंगे फटाफट से और यहाँ पर दोस्तों सारे परमिशंस को आप अलाउ करेंगे। इस तरीके से दोस्तों अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर को दर्ज करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पर दोस्तों सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे जो ओटीपी दोस्तों आएगा यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। चलिए फटाफट से हम यहाँ पर जो है मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी डाल के आगे बढ़ते उसके बाद दोस्तों अगला पेज आपके सामने कुछ इस तरीके का दोस्तों ओपन हो जाएगा, जहाँ पर दोस्तों अब आपको यहाँ पर जो है अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शंस पे क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सेंड ओटीपी में क्लिक करते हैं, ओटीपी दोस्तों आपको फिर से यहाँ पर डालना है। तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पर जो भी मेरा आधार नंबर है दोस्तों वो यहाँ पर हम डाल देते हैं और सेंड ओटीपी में क्लिक कर देते हैं। ध्यान से देखना, पूरा प्रोसेस को समझना स्टेप बाय स्टेप। कहीं अगर कोई दिक्कत लगता है नीचे दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपको दोस्तों तुरंत रिप्लाई करूंगा, ठीक है। लेकिन बस आपको इस वीडियो को जो है ध्यान से देखना है और लोन अप्लाई करने का प्रोसेस पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लेना। तो चलिए फटाफट से मैं यहाँ पर आधार नंबर डाल के सेंड ओटीपी में क्लिक करके आगे बढ़ते। फाइनल सो ओटीपी जो है सेंड हो चुका है। ओटीपी डाल के वेरीफाई आधार में हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको भी सिंपल सा इसी तरीके से वेरीफाई करना। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका अगला पेज इस तरीके का दोस्तों आ जाता है, जहां पर दोस्तों आपको जो है अपना यहाँ पर जो है एम्प्लॉयमेंट टाइप आपको यहाँ पर चूज करना होगा। यानी कि दोस्तों अगर आप सैलरीड पर्सन है तो भी आपको लोन मिलेगा, अगर आप दोस्तों सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो भी दोस्तों आपको लोन मिलेगा। लेकिन यहाँ पर मैं जिनका लोन अप्लाई कर रहा हूँ उस भाई का यहाँ पर जो है वो कंपनी में जो है जॉब करते हैं, जॉब करते हैं और यहाँ पर हम उनको क्या करने वाले हैं, जिसका मैं अभी लोन अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं यहाँ पर जो सैलरीड में मैं क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर दोस्तों सैलरीड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, अगर आपको दोस्तों कहीं से भी, अगर आप यहाँ पर जो है सैलरीड पर्सन आप नहीं है तो सेल्फ एम्प्लॉयड में भी क्लिक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप जो है सैलरीड में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, अल्टरनेट यहाँ पर मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है ईमेल आईडी डालेंगे, कंपनी का नेम डालेंगे, कंपनी का दोस्तों फुल एड्रेस यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों कंपनी का कोई मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दर्ज करेंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों आप क्या करने वाले हैं कि आपको यहाँ पर जो है जैसे दोस्तों कंपनी के यहाँ पर जो है आप मोबाइल नंबर दर्ज करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मंथली इनकम डालना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों मंथली इनकम जो है कोई फिक्स यहाँ पर नहीं बताया गया है कि आपको इतना होना चाहिए, लेकिन इतना दोस्तों ध्यान रखना है कि पंद्रह हजार से ऊपर का अगर आपका मंथली इनकम होगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको बीस से पच्चीस हजार रुपये का लोन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका दोस्तों मंथली इनकम तीस से पैंतीस हजार चालीस हजार है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अच्छा खासा अमाउंट यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जिस भाई का यहाँ पर मैं लोन अप्लाई कर रहा हूँ उनका दोस्तों बयालीस हजार पाँच सौ रुपये का यहाँ पर सैलरी है, तो उनको यहाँ पर हम क्या करते हैं कि उनका जो है यहाँ पर यहाँ पर जो है बयालीस हजार पाँच सौ रुपये यहाँ पर मैं डाल देता हूँ उस भाई का जिसका यहाँ पर मैं लोन अप्लाई कर रहा हूँ। एंड उनका जो सैलरी का डेट है दोस्तों वो अट्ठाईस तारीख को आता है उनका पेमेंट, अट्ठाईस तारीख यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। और यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अपना जो है सिक्स मंथ का यहाँ पर जो है बैंक स्टेटमेंट यहाँ पर अपलोड करना होगा। करेक्ट आपको यहाँ पर जो है सारा इन्फॉर्मेशन को करेक्ट यहाँ पर फिल करना होगा। इन्फॉर्मेशन दोस्तों याद रखना है आपका यहाँ पर जो भी आप डिटेल यहाँ पर डाल रहे हैं, दोबारा में दोस्तों कंपनी के एम्प्लॉयमेंट जो भी है वह आपके कंपनी सारे डाटा को दोस्तों वेरीफाई करेंगे, तभी जाकर के आपको यहाँ पर जो लोन अप्रूव किया जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखना है। एंड यहाँ पर दोस्तों सारे चीज़ को आपको स्टेप बाय स्टेप करना अच्छी तरीके से। और यहाँ पर दोस्तों बैंक स्टेटमेंट आप छः महीने का यहाँ पर अपलोड करेंगे पीडीएफ में, और उसका अगर दोस्तों कोई पासवर्ड होगा तो पासवर्ड आप यहाँ पर मेंशन कर देना, और मेंशन करने के बाद दोस्तों सेव डिटेल में क्लिक कर देना। तो चलिए फटाफट से यहाँ पर जो है alternate mobile number, email ID, company name, company का फुल एड्रेस एंड यहाँ पर दोस्तों कंपनी का मोबाइल नंबर सारा चीज डाल के हम यहाँ पर दोस्तों जस्ट सेव डिटेल के ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका दोस्तों अगला पेज आ जाता है, जहां पर दोस्तों आपको अपना जो है रेफरेंस डिटेल को डालना होगा। यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर जो है रेफरेंस डिटेल में, यानी कि दोस्तों आपको अपने फैमिली मेंबर में चार लोगों को दोस्तों यहाँ पर जो है आपको कॉन्टैक्ट डिटेल को ऐड करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, काफ़ी लोग यहाँ पर जो है लोन तो ले लेते हैं, लेकिन लोन लेने के बाद क्या करते हैं कि सही समय पर किसी भी कारण से दोस्तों, किसी भी परिस्थिति के कारण जो है लोन रीपेमेंट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों फैमिली में आपको यहाँ पर जो है क्या करना है, चार आपको अपने फैमिली मेंबर का यहाँ पर मोबाइल नंबर अटैच करना है। तो यहाँ पर याद रखना है दोस्तों, नंबर भी आपको करेक्ट डालना है। यहाँ पर दोस्तों नंबर आपको करेक्ट डालना है ताकि दोस्तों कंपनी के जो भी लोग हैं वो आपके दोस्तों नंबर को वेरीफाई भी करेंगे, ठीक है। तो नंबर आपको सही सही डाल देना है, एक दो तीन चार नंबर डालने के बाद आपको दोस्तों सेव डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए फटाफट से हम यहाँ पर नंबर डाल के आगे बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों सारा डिटेल जैसे हम लोगों ने यहाँ पर फिल कर दिया दोस्तों कॉन्टैक्ट डिटेल। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा नंबर आ जाता है दोस्तों, यहाँ पर जो है पैन कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा और डालने के बाद आपको जो है यहाँ पर वेरीफाई के ऑप्शंस पे क्लिक करके इसको वेरीफाई करना है, ध्यान रखना है एक चीज़ का, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना बेनिफिशियरी नेम, यानी कि दोस्तों जिसके नाम से भी आप लोन ले रहे हैं, अगर आप दोस्तों लोन ले रहे हैं तो आपको यहाँ पर अपना नाम डालना होगा। नाम डालने के बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पर जो है सेलेक्ट योर बैंक अकाउंट, यानी कि दोस्तों जो भी आपका बैंक अकाउंट है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करनी होगी। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जो भी आपका बैंक में सैलरी आता है, जो भी बैंक में आपका दोस्तों पैसा आता है, वो बैंक अकाउंट ही आपको यहाँ पर डालना है, दूसरा बैंक अकाउंट नहीं डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है, कंफर्म अकाउंट नंबर डालना है, आईएफएससी कोड डाल देना है और सेव डिटेल के ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट से इन सारे डिटेल को हम डाल के सेव डिटेल के ऑप्शंस पे क्लिक कर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फाइनली आपको अपना यहाँ पर जो है एक सेल्फी अपलोड करना है, जिसके लिए दोस्तों आपको अपना जो आप यहाँ पर सेल्फी अपलोड करेंगे वो दोस्तों आपका लाइटिंग अच्छा होना चाहिए, यानी कि दोस्तों आपका जो फोटो जो आएगा, जो आपका फेस आएगा वो क्लियर आना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए फटाफट से हम अपना यहाँ पर जो है जस्ट यहाँ पर दोस्तों ओपन कैमरा में क्लिक करना है और आपको अपना सेल्फी अपलोड करके सेव डिटेल के ऑप्शंस पे क्लिक करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फाइनली हमारा जो एप्लीकेशन है वो फाइनली यहाँ पर सबमिट हो चुका है, वेरिफिकेशन पेंडिंग। एंड यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है आपको 24 से 48 घंटे का समय बताया जा रहा है, लेकिन दोस्तों मुश्किल से मुश्किल 5 से 10 मिनट का दोस्तों समय लगेगा। एंड यहाँ पर दोस्तों मुझे जो है 5 से 10 मिनट का समय लगा था और समय लगने के बाद मुझे दोस्तों इंस्टेंट फंड एप्लीकेशन की तरफ से दोस्तों फाइनली यहाँ पर कॉल आ गया था और कॉल आने के बाद दोस्तों जो भी मेरा वेरिफिकेशन था वो कंप्लीट हो गया और कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आगे का प्रोसेस हमारे पास इस तरीके से आया। लेकिन यहाँ पर काफी लोग घबरा जाते हैं, तो आप लोग को घबराना नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर समय लगता है, 5 से 10 मिनट का आपको वेट करना है।
कंपनी के एजेंट का दोस्तों कॉल आपके पास आएगा, एक चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। और नहीं भी आता है तो आपके सामने दोस्तों आपका अगला पेज खुल जाएगा, जो भी दोस्तों आप लोन के लिए एलिजिबल रहे। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं मुझे जो है ये ऑफर दोस्तों हमारे लिए जो निकल के आ चुका है, congratulation your profile has been approved. And यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है मेरा दोस्तों यहाँ पर जो है मिनिमम यहाँ पर दोस्तों अट्ठाईस हज़ार रुपये से लेकर के दोस्तों मैक्सिमम यहाँ पर जो है पचास हज़ार रुपये तक का दोस्तों मेरा जो है लोन अप्रूव्ड हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी आपका लोन अमाउंट अप्रूव्ड होता है वो आपके स्क्रीन के सामने आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों जो भी आपको यहाँ पर जो भी लोन अमाउंट चाहिए और जितना समय के लिए दोस्तों आपको लोन मिल रहा है वो कितना समय के लिए, ये आपको यहाँ पर दोस्तों देखने को मिल जाएगा। जैसे कि चौबीस दिन के लिए मिल रहा है, अट्ठाईस दिन के लिए मिल रहा है, अट्ठाईस दिन के लिए तीस हज़ार मिल रहा है और नब्बे दिन के लिए दोस्तों मुझे ये पचास हज़ार रुपये मिल रहा है। तो जैसे कि दोस्तों मुझे जो है पचास हज़ार रुपये की जरूरत है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अप्लाई में क्लिक। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने पचास हज़ार रुपये को मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया है, जिसका दोस्तों यहाँ पर जो है टोटल इंटरेस्ट यहाँ पर मुझे दोस्तों बताया जा रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों जो है मेरा जो भी दोस्तों यहाँ पर फीस वगैरह जो प्रोसेसिंग फीस है दोस्तों यहाँ पर बारह सौ रुपये लग रहा है जीएसटी। एंड यहाँ पर दोस्तों मुझे जो है दो सौ सोलह रुपये लग रहा है। लोन अमाउंट मेरे बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों जो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा छियालीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपये किया जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों मुझे जो है ये लोन अमाउंट पूरे नब्बे दिन के लिए दोस्तों मुझे दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी दोस्तों आपका होगा सारा चीज दोस्तों यहाँ पर जो है जो भी आपका ईएमआई होगा दोस्तों वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कितना समय के लिए दोस्तों आपको मिल रहा है ये आपको यहाँ पर डेज देखने को मिलेगा। तो जस्ट आपको दोस्तों लोन लेने के लिए अप्लाई में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों ये लोन अमाउंट सक्सेसफुल आपका यहाँ पर जो है अप्लाई हो जाता है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपका दोस्तों एप्लीकेशन इस तरीके का दोस्तों देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूट पेंडिंग। एंड यहाँ पर दोस्तों जो भी लोन अमाउंट आपका है वो यहाँ पर सारा चीज अप्रूव्ड हो चुका है। अब आपके दोस्तों बैंक अकाउंट में, बैंक अकाउंट के अंदर आने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है बताया जाता है दोस्तों यहाँ पर दोस्तों छह से नौ घंटे का समय यहाँ पर बताया जाता है, लेकिन मुश्किल से मुश्किल दोस्तों आधा घंटा के अंदर दोस्तों तीस मिनट, एक घंटा, दो घंटे के अंदर दोस्तों आपका मैक्सिमम लोन अमाउंट जो है आपका बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों भेज दिया जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों आप इस तरीके से दोस्तों इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। पूरा प्रोसेस मैंने आपको लाइव इस वीडियो में कवर किया। और यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन का दोस्तों मुझे एक खास बात बहुत ही अच्छे मुझे दोस्तों ये लगा कि इस एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों अगर आपको कहीं से लोन नहीं मिल रहा है, इमरजेंसी में अगर आप कहीं से लोन अप्लाई कर रहे हैं, लोन अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको इस एप्लीकेशन से जो है इमरजेंसी में दोस्तों आपको यहाँ पर लोन अप्लाई करना है। और जो भी दोस्तों आपका लोन अप्लाई करना है उसका दोस्तों सही समय पर दोस्तों आपको रिपेमेंट करना है। यानी कि दोस्तों अगर आपका सिबिल स्कोर कम भी है तो भी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ज़्यादा चांस है यहाँ पर दोस्तों कुछ ना कुछ लोन अमाउंट आपको यहाँ से मिल जाता है। तो सारा चीज दोस्तों मैंने कवर कर दिया इस वीडियो में। फटाफट से दोस्तों इस वीडियो को तमाम दोस्तों के साथ शेयर कर देना और दोस्तों जो प्रोसेस मैंने बताया अप्लाई कर लो फटाफट से, जितना लोन की जरूरत है दोस्तों आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो जय हिंद।